Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। ये है दोस्तों आज का Practice Set नंबर 6 शुरू करने जा रहे हैं। और एक इंपॉर्टेंट जानकारी क्या है सर, आज शाम को 4 बजे, बहुत जने बोल रहे थे सर एएलपी Technician के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सॉल्व करवाओ। शाम को 4 बजे हम लोग एएलपी Technician में जो science के क्वेश्चन आए थे, विगत वर्ष के जो प्रश्न आए थे, सॉल्व करने वाले हैं आज शाम को 4 बजे। आप लोग देखेंगे किस प्रकार का पेपर आप लोगों का पूछा गया था, ठीक है। चलिए, और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, इस संडे सुबह 10 बजे जनरल science की एक बहुत बड़ी लॉन्चिंग करने वाले हैं आप लोगों का railway के सभी एग्जाम के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। सभी आप लोग जुड़ जाइए, क्लास शुरू करते हैं। बताइए, चलिए बताओ, आप लोगों को बताना है एक करेक्ट सीक्वेंस। जैसे क्या टिश्यू से सेल बनती है, सेल से सिस्टम बनता है, क्या एक करेक्ट सीक्वेंस है? करेक्ट सीक्वेंस आप लोगों को बताना है, बताओ, बताइए। देखो आज ये कुछ ब्लू ब्लू सा लग रहा है। वि-, विकास, ये कैमरे में कुछ चेंज किया था यार, ये ब्लू ब्लू सा आ रहा है, देखो। चलो ठीक है। देखो दोस्तों, आप लोगों को पता है हमारी पूरी बॉडी किससे मिलकर बनी हुई है? सेल से मिलकर बनी हुई है। हमारी बॉडी की सबसे छोटी यूनिट क्या है? सेल है। एक्चुअली में क्या होता है, सेल मिलके क्या बनाती है? ऐसी सेल्स जिसका स्ट्रक्चर एक जैसा है, जिसका फंक्शन एक जैसा है, सेल मिलके क्या बनाती है दोस्तों? टिश्यू बनाती है, ध्यान रखिएगा। और दोस्तों टिश्यू यानी उत्तक मिलके क्या बनाते हैं? ऑर्गन बनाते हैं। ऑर्गन मिलके बनाते हैं सिस्टम। जैसे अलग-अलग सिस्टम होता है ना हमारी बॉडी में, स्केलेटल सिस्टम, नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम कुछ अंग से मिलके बना हुआ है, किससे? ब्रेन से और स्पाइनल कॉर्ड से। जैसे हम लोग बात करें डाइजेस्टिव सिस्टम किससे मिलके बना हुआ है? पेट, छोटी आंत, बड़ी आंत। तो अंग मिलके क्या बनाते हैं? सिस्टम बनाते हैं। और जब सारे सिस्टम आप लोगों के मिल जाएंगे तो पूरा का पूरा क्या बन जाता है? वो जीव बन जाता है, बॉडी बन जाती है। Correct answer option number B हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपको दिया गया है कि एक प्रकाश की किरण की तरंग दैर्ध्य इतनी दी गई है, वेवलेंथ दी गई है, आपको बताना है ये कितने माइक्रोन के बराबर है। सर इसको कैसे सॉल्व करें? देखो जैसे कोई प्रकाश की एक तरंग है, ठीक है, आपको पता है हर तरंग की कोई ना कोई वेवलेंथ होती है, तो ये जो तरंग दैर्ध्य होती है ना इसको लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो लैम्डा का जो मान दिया हुआ है वो दिया हुआ है zero point zero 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 छह मीटर। आपको इसको माइक्रोन में बदलना है। कैसे आप लोग बदले और माइक्रोन होता क्या है? देखिए दोस्तों, एक माइक्रोमीटर को ही हम लोग एक माइक्रोन बोलते हैं। एक माइक्रोन का मतलब क्या होता है? एक माइक्रोमीटर, और माइक्रो का मतलब होता है दस की पावर माइनस छह मीटर, ठीक है। अभी करते हैं सॉल्व, परेशान मत होइए। देखो इसमें सिंपल से गणित लगा के मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या, दशमलव के बाद में कितने अंक है, एक दो तीन चार पांच, तो पांच जीरो आ जाएंगे, या मैं इसको दस की घात पांच मीटर बोल सकता हूं। यहां पर किसी को कोई दिक्कत नहीं। इसको क्या मैं ये लिख सकता हूं क्या, छह गुना दस की घात माइनस पांच मीटर, किसी को कोई दिक्कत है क्या? नहीं है। अब क्या मैं दस का गुना दस का भाग कर सकता हूं क्या? बिल्कुल कर सकते हो। जब मैं दस से गुना कर दूंगा तो क्या बन जाएगा, साठ बन जाएगा। और जब मैं दस से भाग कर दूंगा, दस से भाग कर दूंगा, दस से भाग कर दूंगा तो क्या हो जाएगा सर, ये दस ऊपर जाके दस की घात माइनस एक हो जाएगा, तो साठ गुना दस की घात माइनस एक गुना दस की घात माइनस एक, दस की घात माइनस पांच, दस की घात माइनस एक मीटर हो जाएगा। आपको पता है जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, तो दोनों को ऐड करोगे कितना हो जाएगा, दस की घात माइनस छह मीटर हो जाएगा। और दस की घात माइनस छह मीटर को ही तो आप लोग क्या बोलते हो, माइक्रोमीटर बोलते हो, माइक्रोन बोलते हो। तो ये किसके बराबर हो गया, साठ माइक्रोमीटर के बराबर हो गया, साठ माइक्रोन के बराबर हो गया। तो ये मीटर कितने किसके बराबर हो गया, इतने माइक्रोन के बराबर हो गया। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ जने डी भी बोल रहे हैं दोस्तों, डी नहीं होगा। समझ गए बात को? चले आगे आ जाओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आपको बताना है, निम्न में से कौन एक स्वपोषी है, एक ऑटोट्रॉफ है। देखिए दोस्तों, आपको पता है हर ऑर्गेनिज्म का न्यूट्रिशन का तरीका अलग-अलग होता है। सर कैसे? जैसे अगर हमारी बात करें, हम भोजन के लिए किसी दूसरे पे डिपेंड रहते हैं तो हम कहलाएंगे हेटेरोट्रॉफ, विषमपोषी। लेकिन कुछ जीव ऐसे होते हैं जो फोटोसिंथेसिस कर लेते हैं, है ना, प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं, अपना भोजन खुद बना लेते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं ऑटोट्रॉफ। तो इनमें से कौन फोटोसिंथेसिस कर लेता है? क्या फंगस, कवक फोटोसिंथेसिस करते हैं क्या? नहीं दोस्तों, अगर ये फोटोसिंथेसिस कर लेते ना तो इसमें और प्लांट में कुछ अंतर ही नहीं होता। फंगस नाम की कोई नई चीज ही नहीं बनती। फंगस को प्लांट से अलग ही हमने इसलिए किया है क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते। बहुत बढ़िया दोस्तों, प्लाज्मोडियम क्या है? सर ये एक सूक्ष्म जीव है। क्या ये अपना भोजन खुद बना लेता है क्या? नहीं सर, ये परजीवी प्रकृति का किसी दूसरे की बॉडी में से जाके भोजन लेता है। जैसे हमारी बॉडी में जब आएगा ना भोजन लेने के लिए तो हमको बीमार कर देगा, मलेरिया रोग हो जाता है। तो सर ये भी नहीं होगा।
जितने भी एनिमल्स होते हैं सर वो भी फोटोसिंथेसिस नहीं करते, तो ये भी आंसर नहीं होगा। क्या दोस्तों जितने भी बैक्टीरिया है क्या वो फोटोसिंथेसिस करते हैं क्या? नहीं सर, जो बैक्टीरिया होते हैं वो फोटोसिंथेसिस नहीं करते, लेकिन कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? साइनोबैक्टीरिया बोलते हैं। याद है क्या? तो ये आपको जो ऑप्शन नंबर सी दिया है ना, वो साइनोबैक्टीरिया का ही एक एग्जांपल है। इसका मतलब सर ये फोटोसिंथेसिस कर सकता है। Correct answer option number C हो जाएगा। समझ गए बात को? आ गई बात समझ में? आ जाओ, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, इसमें एक ऑप्शन रह गया है, मैं यहां पर लिख देता हूं सी टू एच टू। बताओ, ये एक ऑप्शन रह गया था। जो एथिलीन है इसका फॉर्मूला आप लोगों को बताना है, एथिलीन का। अब आप लोग बोलोगे कि ये सी टू एच टू, इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा, इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है। आपको पता है दोस्तों हाइड्रोकार्बन आप लोग जानते हो, हाइड्रोकार्बन किसको बोलते हो? बिल्कुल सर, ऐसे यौगिक जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बनते हैं, जैसे मीथेन भी एक हाइड्रोकार्बन है, ये सी टू एच टू ये भी एक हाइड्रोकार्बन है, सी टू एच फोर ये भी एक हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन आप लोगों के तीन प्रकार के होते हैं। एक तो होता है आप लोगों का एल्केन। एल्केन कौन से हाइड्रोकार्बन होते हैं? जहां पर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड देखने को मिलता है। एल्कीन कौन सा होता है? जहां पर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा। और एक होता है एल्काइन। एल्काइन कौन सा होता है? जहां पर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप लोगों के मन में आएगा कि सर ये तो ट्रिपल बॉन्ड है, ये तो एक एल्काइन है, और कितने कार्बन है? दो कार्बन है। देखिए एक कार्बन के लिए हम लोग वर्ड इस्तेमाल करते हैं मैथ, दो के लिए इस्तेमाल करते हैं एथ। तो आप लोग बोलोगे सर ये तो एथाइन है, ये तो एथाइन है। सिमिलरली ये सी टू एच फोर, यहां पर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, ठीक है, एक हाइड्रोजन ये रहा, एक हाइड्रोजन ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा। आप लोग बोलोगे सर ये तो डबल बॉन्ड है, ये कौन सा हाइड्रोकार्बन है? एल्कीन। और जब कार्बन की संख्या दो होती है तो इसके लिए वर्ड कौन सा इस्तेमाल करते हैं? एथीन करते हैं। तो आप लोग बोलोगे सर ये एथीन है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले इन दो ऑप्शन को हटा दोगे कि यार ये तो हो ही नहीं सकता, ये हो ही नहीं सकता। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, जो आप लोगों का एथीन है, जो एथीन है ना, एथीन सी टू एच फोर, ये सी टू एच फोर का आईयूपीएसी नेम है एथीन, लेकिन इसका कॉमन नेम, इसका जो जनरल नेम है, साधारण नाम है, वो क्या है? एथिलीन है। तो एथिलीन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सिमिलरली आपसे पूछा जाए कि ये जो सी टू एच टू है इसका आईयूपीएसी नेम होता है एथाइन, क्या इसका भी कोई कॉमन नेम होता है क्या? आप लोग बोलोगे बिल्कुल सर इसका भी कॉमन नेम होता है, और इसका कॉमन नेम क्या होता है? एसिटिलीन। समझ गए बात को? कोई समस्या कोई दिक्कत नहीं सर? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बताओ बताओ। दीपक कलाल का तोरा, पता नहीं कैसे कमेंट कर रहे हैं उसके आगे हरे हरे। अरे दीपक जी सिंपल सी बोल दो, मैं समझ जाऊंगा। अभी देखो आप लोगों को मैं ब्लॉक कर दूंगा, क्यों? क्योंकि आप ऐसे ये हरे हरे है ना, बिल्कुल कमेंट में से ऐसे बिल्कुल गंदगी फैला के रखते हो आप। आराम से पढ़ो यार, सिंपल सी दे दो, बी दे दो, मैं समझ जाऊंगा। आ जाओ। पृथ्वी पर पलायन वेग का मान इतना है। सर पलायन वेग क्या होता है ये समझाइए। जैसे मान लो ये पृथ्वी है, आप पृथ्वी पे खड़े होके कोई भी चीज ऊपर फेंकते हो तो क्या वो नीचे आ जाती है क्या? ऊपर फेंकते हो तो क्या वो नीचे आ जाती है क्या? क्यों आती है? क्योंकि सर पृथ्वी जो होती है ना उसको अपनी ओर आकर्षित कर लेती है। पृथ्वी का पृथ्वी का इतना ज्यादा आकर्षण है, इतना ज्यादा गुरुत्व ये आकर्षण है, उसको अपनी ओर आकर्षित कर लेगी। लेकिन अगर किसी वस्तु को मैं इतने तेज वेग से फेंकूं कि कभी भी वो लौट के वापस नहीं आए तो उसको आप लोग क्या बोलोगे? पलायन वेग बोलोगे, एस्केप वेलोसिटी बोल दोगे। एस्केप वेलोसिटी, पलायन वेग का सूत्र पता है क्या? बिल्कुल। तो अगर पृथ्वी से किसी वस्तु को फेंकना है आपको जो वापस कभी लौट के नहीं आए, तो पलायन वेग का फॉर्मूला होता है under root two into capital G into capital M बट्टे आर। सर ये कैपिटल आर क्या है? पृथ्वी की त्रिज्या है। सर ये कैपिटल एम क्या है? पृथ्वी का द्रव्यमान है। सर ये कैपिटल जी क्या है? यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक। जब सारी वैल्यू पुट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। अब मैंने यहां पर कहीं पर लिखा है क्या ये पत्थर के लिए है या ये पेन के लिए है? मतलब आप किसी भी वस्तु को इस वेग से फेंकोगे ना तो वो कभी भी लौट के वापस नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि पलायन वेग का मान वस्तु पर निर्भर नहीं कर रहा। किस पे निर्भर कर रहा है? पृथ्वी पे, पृथ्वी के द्रव्यमान पे, पृथ्वी की त्रिज्या पे। ठीक है, अब दोस्तों किसी दूसरे ग्रह पे चलते हैं, ठीक है, एक ऐसा ग्रह पे चलते हैं जिसकी त्रिज्या क्या है? पृथ्वी की जस्ट डबल है। पृथ्वी की आर थी, इसका टू आर है। जिसका द्रव्यमान क्या है? पृथ्वी का आठ गुना है। जैसे इसका एम था तो इसका एट एम। दोस्तों यहां पर पलायन वेग क्या होगा? तो पलायन वेग का फॉर्मूला यही है, under root of two into capital G into M. M किसका लेना है? जिस ग्रह से आप लोग फेंक रहे हो आपको उस ग्रह पर निकालना है ना पलायन वेग, तो उस ग्रह का द्रव्यमान लेना है। तो उस ग्रह का द्रव्यमान कितना है? एट एम बट्टे उस ग्रह की त्रिज्या कितनी है? टू आर है। बहुत बढ़िया, समझ में आ गया बात को। तो ये आठ कट जाएगा दो से चार बार में, ये चार अंडर रूट के अंदर है, बाहर आके क्या बन जाएगा? चार का अंडर रूट हो जाता है दो, तो दो into under root two G M बट्टे आर बच गया। दोस्तों इसकी वैल्यू क्या थी? ये वाली वैल्यू क्या थी? 11.2 थी। तो 11.2 को दो से मल्टीप्लाई करोगे कितना हो जाएगा? 22.4। यानी इस ग्रह से अगर किसी वस्तु को इस वेग से फेंकोगे तो वो कभी लौट के नहीं आएगी। समझ में आ गई बात को? क्लियर है? डर तो नहीं लग रहा न्यूमेरिकल से? समझ में आ रहा ना आपको? चाहे न्यूमेरिकल हो, थ्योरेटिकल हो, कहीं पर भी डरने की जरूरत नहीं है दोस्तों।
सारे क्वेश्चन आराम से बनेंगे। और आज शाम को चार बजे एएलपी Technician के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाला हूं science के। आपको पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि सर मेरा तो सिलेक्शन होने वाला, इतना आसान है क्या science. शाम को चार बजे जुड़ जाओगे ना? जुड़ जाओगे, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताओ। दोस्तों आपने सुना होगा कोई बोलता ना कि यार मेरे दो नंबर का चश्मा है, मेरे माइनस एक नंबर का चश्मा है, मेरे माइनस पॉइंट सेवन फाइव नंबर का चश्मा है। एक्चुअली क्या होती है वो उनके चश्मे की पावर होती है। जैसे कोई बोलता है ना मेरे एक नंबर का चश्मा लगा हुआ है या एक पॉइंट पांच का, इसका मतलब एक पॉइंट पांच डायोप्टर पावर वाले लेंस का चश्मा उनके लगा हुआ है। तो मान लीजिए आप डॉक्टर के पास में गए, उन्होंने बोला कि भैया आपको चश्मा लगेगा कौन सा, माइनस फाइव डायोप्टर लेंस वाला। तो इसका मतलब क्या है, और क्या आप मुझे यह भी बता सकते हैं क्या उसको समस्या क्या थी, उसको दूर की वस्तुएं साफ नहीं दिखाई दे रही थी या पास की वस्तुएं साफ नहीं दिखाई दे रही थी, आप ये भी बताओ। चलो दोस्तों आपको पता है लेंस की पावर अगर पॉजिटिव है इसका मतलब वह कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, उत्तल लेंस है। बहुत बढ़िया। और अगर लेंस की पावर नेगेटिव होती है इसका मतलब वह कॉनकेव लेंस है, अवतल लेंस है। तो आपने माइनस वाला चश्मा लगाया, इसका मतलब कौन सा लेंस है, वो कॉनकेव है। कॉन्वेक्स को हटा दो यार पहले तो आप लोग, ठीक है। क्या आप लोग उस लेंस की फोकल लेंथ भी बता सकते हैं क्या? बिल्कुल सर, हमको पता है किसी भी लेंस की पावर क्या होती है, वन अपॉन फोकल लेंथ। तो अगर फोकल लेंथ निकालनी है तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन पावर। अगर पावर का मान आप लोग डायोप्टर में रखोगे तो फोकल लेंथ का मान किसमें आता है, मीटर में आता है। तो कितना डायोप्टर वाला लगाया है, फाइव डायोप्टर वाला, तो वन अपॉन फाइव कितना हो गया, जीरो पॉइंट टू। तो जीरो पॉइंट टू मीटर है उसकी फोकल लेंथ, जीरो पॉइंट टू मीटर है, या मैं बोल सकता हूं बीस सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आप लोग मुझे एक चीज और बता दीजिए, कुछ बच्चे बोलेंगे सर इधर माइनस क्यों नहीं रखा, रख लो माइनस, कोई दिक्कत नहीं, फोकल लेंथ आ जाएगी माइनस पॉइंट टू या माइनस बीस सेंटीमीटर। तो अभी सिर्फ मैग्नीट्यूड पूछा गया है, ठीक है। दोस्तों मुझे एक चीज और बताओगे क्या, बता दोगे क्या? हाँ सर मैं बता दूंगा, पूछो तो सही मुझसे। मुझे यह बताओ इस व्यक्ति को जिसको ये वाला चश्मा पहनाया गया है उसको दिक्कत क्या थी? उसको दूर की चीजें साफ नहीं दिखाई दे रही थी या पास की चीजें साफ नहीं दिखाई दे रही थी? बताओ सर। आपने कौन सा लेंस लगाया है? कॉनकेव। अवतल लेंस कब लगाते हैं आपको पता है क्या? जब किसी व्यक्ति को मायोपिया होता है ना, निकट दृष्टि दोष होता है, उस व्यक्ति के इलाज में हम लोग कौन सा चश्मा लगाते हैं? कॉनकेव लेंस वाला चश्मा लगाते हैं। और मायोपिया निकट दृष्टि दोष में होता क्या है सर? निकट की वस्तुएं तो साफ दिखाई देती, दूर की साफ नहीं दिखाई देती। तो उसको दूर की नहीं दिख रही थी, फिर डॉक्टर ने बोला ले भैया तो ये पहन, ठीक है, बहुत बढ़िया। आ जाइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है।
आ जाओ दोस्तों, पानी में मान लो कोई हवा का बुलबुला है, ठीक है, पानी के अंदर क्या है, कोई हवा का बुलबुला है, एयर का बबल है, ठीक है, तो ये किसकी तरह काम करेगा, क्वेश्चन में आप लोगों से ये पूछा गया है, ठीक है, कैसे काम करेगा सर? एक चीज मुझे बताओ, पहले तो मुझे बताओ मिरर काम क्या करता है, दर्पण क्या काम करता है? सर दर्पण कराता है प्रकाश का परावर्तन यानी रिफ्लेक्शन। क्या बात है यार, बहुत बढ़िया, आपको तो आता है सब। और लेंस क्या करवाता है सर? ये रिफ्रैक्शन करवाता है, अपवर्तन करवाता है, बहुत बढ़िया। दोस्तों हुआ क्या, जैसे मान लो अगर कोई प्रकाश की किरण पानी से, पानी से अंदर एयर में जाएगी तो क्या होगा? जब भी प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वो अपने पथ से विचलित हो जाती है, इसी को तो अपवर्तन बोलते हैं। तो कुल मिला के ये भी क्या करेगा, प्रकाश की किरणों को कुछ मोड़ देगा, ऐसे नहीं जाके कुछ अलग चल जाएगी। तो कुल मिला के सर ये एक लेंस का काम कर रहा है ये, क्योंकि अपवर्तन करा रहा है, बहुत बढ़िया। अब कैसा अपवर्तन करवा रहा है देखो दोस्तों, मुझे बताओ पानी में और वायु में कौन डेंसर है और कौन रेरर है, कौन सघन है कौन विरल है? सर पानी का अपवर्तनांक ज्यादा होता है 1.33, तो ये डेंसर मीडियम है, ये सघन माध्यम है, इसका अपवर्तनांक कम है इसलिए ये रेरर मीडियम है, विरल माध्यम है, बहुत बढ़िया। दोस्तों जब भी प्रकाश की किरण डेंसर से रेरर में जाती है तो क्या होता है, सघन से विरल में जाती है तो क्या होता है, आपको पता है क्या? हाँ सर पता है मुझे, क्या होता है बताओ? सर अभिलंब से दूर हट जाती है। तो हुआ क्या, देखो जब प्रकाश किरण इधर जा रही थी, जहां पर ये टच करा उसके परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, इसे बोलेंगे नॉर्मल यानी अभिलंब। दोस्तों जानी चाहिए थी ऐसे, लेकिन मैंने क्या बोला, जब भी डेंसर से रेरर में जाएगी अभिलंब से दूर हट जाएगी। तो ये रहा अभिलंब, जानी चाहिए थी ऐसे तो अभिलंब के पास आएगी कि नहीं, अभिलंब से दूर हट जाएगी, कुछ ऐसे जाएगी, कुछ ऐसे जाएगी, कोई प्रकाश किरण जाएगी ना इसमें तो ये ऐसे जाएगी। तो कुल मिला के आपको लग रहा है कि ये क्या हो रहा है, यहां पर प्रकाश की किरणों का डाइवर्जन हो रहा है। बताओ कौन सा लेंस डाइवर्ज करता है? सर कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस तो प्रकाश किरणों को कन्वर्ज करता है और कॉनकेव होता है ना अवतल, वो डाइवर्ज करता है। तो ये आप लोग क्या बोलोगे सर, ये कॉनकेव लेंस की भांति व्यवहार कर रहा है। समझ में आ गई क्या यार, बताओ। आज यार ठंड लग रही है थोड़ा सा, ये पहन लेता, बताओ समझ में आ गई क्या? अरे आई या नहीं आई बताइए, आप बताते नहीं हो। आ गई बात समझ में? तो देखो अगर वाटर के बीच में एयर का बुलबुला है ना, देखो प्रकाश किरण जब इसमें आई ना तो ये कुछ ऐसे जा रही है, है ना, कुछ आपको लगा कुछ डाइवर्ज कर रहा है। आ गई बात, बहुत बढ़िया। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखिए, आंसर बताओ, बताओ।
इनमें से कौन सी धातु नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के रूप में कार्य किया जाता है? दोस्तों आपको पता है हमारे देश में जो बिजली बनती है वो कहां पर बनती है? पावर प्लांट में बनती है। अलग अलग प्रकार के पावर प्लांट होते हैं, जैसे सुना होगा हाइड्रोलिक पावर प्लांट जहां पर पानी से बिजली बनाई जाती है। आपने सुना होगा थर्मल पावर प्लांट जहां पर कोयले से बिजली बनाई जाती है। आपने सुना होगा न्यूक्लियर पावर प्लांट जहां पर न्यूक्लियर एनर्जी से बिजली बनाई जाती है। अब सर ये न्यूक्लियर एनर्जी क्या होती है पहले तो मुझे ये समझाओ, और ये न्यूक्लियर जो पावर प्लांट होता है ना ये उसमें कंट्रोल रॉड क्या है ये समझाओ। देखो दोस्तों जब कोई एक बड़ा नाभिक छोटे छोटे नाभिक में टूटता है ना तो इस घटना को बोलते हैं न्यूक्लियर फिजन यानी नाभिकीय विखंडन। और इस अभिक्रिया में क्या होती है, कुछ एनर्जी रिलीज होती है, इसी एनर्जी को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियर एनर्जी, इसी से हम लोग बिजली बनाएंगे। अब ये होता कैसे, जैसे मैं आपको बताऊं कि आपके पास में एक यूरेनियम का नाभिक था, जब आप लोग इसमें एक न्यूट्रॉन डालते हो ना तो ये नाभिक थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और ये क्या होता है, अनस्टेबल होता है, तो छोटे छोटे नाभिकों में टूट जाएगा और साथ में हमको क्या देगा, एनर्जी देगा। लेकिन चक्कर क्या है दोस्तों, चक्कर क्या है, साथ में तीन न्यूट्रॉन और निकाल रहा है ये। अब जैसे मानो मेरे पास में यूरेनियम की एक रॉड है, यूरेनियम की रॉड में कितने सारे एटम होंगे सर, लाखों करोड़ों एटम होंगे। बहुत बढ़िया, एटम के अंदर ही होता है न्यूक्लियस यानी नाभिक। दोस्तों कोई एक न्यूट्रॉन गया आपका, इसने इसको तोड़ा, इससे एनर्जी मिली, अच्छी बात है, तीन न्यूट्रॉन और निकल गए। ये इस पे जाएगा, ये इस पे जाएगा, ये इस पे जाएगा, ये इसको तोड़ेगा, ये इसको तोड़ेगा, इसको तोड़ेगा, इससे तीन न्यूट्रॉन, इससे तीन न्यूट्रॉन, इससे तीन न्यूट्रॉन, तो फिर वो एक एक न्यूट्रॉन, मतलब बहुत ज्यादा अनकंट्रोल रिएक्शन हो जाएगी। तो हमको क्या करना है, जो एक तीन न्यूट्रॉन निकले ना उसमें से दो को आप एब्जॉर्ब कर लो, जिससे फिर एक ही बचेगा, फिर एक इसको तोड़ देगा, एनर्जी बन जाएगी। फिर जो वापस तीन न्यूट्रॉन निकले उसमें से दो को एब्जॉर्ब कर लो, जिससे कंट्रोल रिएक्शन रहेगी। तो ये न्यूट्रॉन को, एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब करने का काम किसके द्वारा होता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट में कंट्रोल रॉड के द्वारा होता है। और ये कंट्रोल रॉड जो बनती है वो कैडमियम की भी आप लोग बना सकते हो या फिर आप लोग बोरोन की भी बना सकते हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ, चलिए बताओ क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर बताओ। सर इसको ब्लॉक करो दीपक जी को, दीपक जी नहीं मान रहे क्या? दीपक कलाल का तोरा, राधा कृष्णन तू मेरे पे फोकस क्यों कर रहा है? अरे दीपक जी इधर फोकस कर लो, सब बच्चे इधर फोकस कर लो, ठीक है। आ जाओ। न्यूटन इंटू सेकंड ये किसकी इकाई है, किसके मात्रक है? सर अगर केवल आंसर पूछा जाता न्यूटन किसका मात्रक है तो मैं आंसर देता फोर्स। सर अगर केवल पूछा जाता सेकंड किसके यूनिट है, सेकंड किसकी इकाई है, तो मैं आंसर दे देता टाइम। लेकिन सर ये न्यूटन इंटू सेकंड क्या होता है सर मुझे तो नहीं पता, कोई बात नहीं।
कोई बात नहीं, टेंशन क्यों लेते हो। क्या आपको पता है क्या kilogram into metre per second square को ही न्यूटन बोलते हैं? किसको ये बात पता है जल्दी बताओ। बिल्कुल सर मुझे पता है। तो न्यूटन का मतलब मैंने इधर लिख दिया ऐसे और इधर एक सेकंड था ही, तो एक सेकंड से एक सेकंड कट जाएगा तो kilogram into metre per second आ गया। ये किसका मात्रक है आपको पता है क्या सर? किलोग्राम तो होता है मास का, द्रव्यमान का, और मीटर पर सेकंड होता है वेलोसिटी का। तो मास इंटू वेलोसिटी क्या होता है आपको पता है क्या? द्रव्यमान गुना वेग। हमको पता है सर क्या होता है, मोमेंटम होता है। तो मोमेंटम का मात्रक हो गया ये, ऑप्शन नंबर सी। समझ में आ गई? आ गई? चलो बहुत बढ़िया। चलो इसका आंसर बताओ, ये अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बताओ, बहुत प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों। आपको ग्लास का, कांच का अपवर्तनांक दिया हुआ है कितना, तीन बट्टे दो। आपको पानी का, वाटर का दिया हुआ है कितना, चार बट्टे तीन। आपको बताना है कांच और पानी में प्रकाश के वेग का अनुपात क्या होगा। कांच में जो लाइट जिस वेलोसिटी से जाएगा और वाटर में जिस वेलोसिटी से जाएगा वो रेशियो बताओ। आप बोलेंगे सर मुझे तो नहीं पता। कोई बात नहीं, नहीं पता, सॉल्व करते हैं। दोस्तों आपको ये तो पता है ना, जिस माध्यम का अपवर्तनांक ज्यादा होता है ना, इसका मतलब वह डेंसर मीडियम है, सघन माध्यम है सर, उसमें प्रकाश की चाल जो होगी ना वो क्या होगी, कम होगी। ठीक है, समझ में आ गया। और जिस माध्यम का अपवर्तनांक होता है कम, उस माध्यम में प्रकाश की चाल होती है ज्यादा। समझ में आ गया क्या? मैं बोल सकता हूं किसी भी माध्यम का जो अपवर्तनांक होता है ना, वो उस माध्यम में प्रकाश की चाल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उस मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो कुल मिला के मैं ये बोल सकता हूं कि अगर पहले माध्यम, अ, ग्लास का और वाटर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का जो रेशियो होगा ना, वो किसके बराबर होगा, जस्ट इनमें स्पीड ऑफ लाइट और इस, अ, स्पीड ऑफ लाइट का जस्ट उल्टा होगा, V W by V G होगा। क्लियर? ऐसा बोल सकता हूं मैं, ऐसा बोल सकता हूं जो इनका अपवर्तनांक का जो रेशो होगा वो उसका उल्टा रेशो होगा। ठीक है, आ जाओ इनवर्स कर दो सिंपल सी। तो ग्लास का अपवर्तनांक दिया हुआ है तीन बट्टे दो, वाटर का दिया हुआ है चार बट्टे तीन। आप लोगों से पूछा गया है किसमें, ग्लास और वाटर में प्रकाश के वेग का अनुपात। तो ग्लास और वाटर में प्रकाश के वेग का अनुपात क्या हो जाएगा, ये चार बट्टे तीन उधर चला गया, ये तीन बट्टे दो, ये दो ऊपर चल जाएगा, चार दूनी आठ, ये तीन नीचे आएगा, आठ बट्टे नौ आंसर हो जाएगा।
और एक चीज बताऊं आपको, कांच क्या है, एक डेंसर मीडियम है, सघन माध्यम है, क्योंकि इसका अपवर्तनांक ज्यादा है, कितना, तीन बटे दो, एक पॉइंट पांच के आसपास है। पानी का कितना है, एक दशमलव तीन तीन। तो दोस्तों अगर ये सघन माध्यम है, इसमें प्रकाश की चाल क्या होगी, कम होगी, पानी में थोड़ी ज्यादा होगी, तो ये जो अनुपात होगा एक से कम आएगा। तो ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता, या तो ये होता या ये होता। क्लियर है क्या, समझ में आ गया दोस्तों? आज शाम को चार बजे एएलपी और Technician के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करवाऊंगा, जुड़ जाना अगर सपना है एएलपी Technician बनना, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। किस तरल पदार्थ में सोडियम रखा जाता है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। आपको पता है जब भी किसी मेटल की रिएक्शन करवाओगे ना आप लोग वाटर से, वाटर से तो क्या मिलती है आपको, हाइड्रोजन गैस मिलती है, सही बात है ना। और साथ में कुछ बनता है, सोडियम सॉरी मेटल ऑक्साइड बन जाता है, ठीक है। अब दोस्तों कुछ कुछ मेटल जो होती है ना वो इतनी ज्यादा रिएक्टिव होती है कि आप ठंडे पानी में भी रखोगे ना उसको, वो रिएक्ट कर लेगी। जैसे सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया। कुछ मेटल ऐसे बोलती है कि मैं ठंडे पानी से अभिक्रिया नहीं करूंगी, मुझे गर्म पानी दो, तो वो गर्म पानी से करती है। कुछ मेटल तो इतनी कम रिएक्टिव होती है, बोलती है ना मैं ठंडे पानी से करूंगी ना मैं गर्म पानी से करूंगी, मुझे भाप दो, वेपर दो। कुछ मेटल ऐसे बोलते हैं तुम ठंडा गर्म कुछ भी ले आओ, मैं अभिक्रिया करूंगा ही नहीं। दोस्तों सोडियम बहुत ज्यादा रिएक्टिव है, अगर आपने इसको पानी के अंदर रखा तुरंत अभिक्रिया कर लेगा। चलो कोई बात नहीं सर, पानी में नहीं रख रहा मैं, इसको एयर में रख रहा हूं। दोस्तों एयर में क्या वाटर वेपर होती है कि जल वाष्प, ये उससे भी अभिक्रिया कर लेगा क्योंकि बहुत ज्यादा रिएक्टिव है। तो इसीलिए हम लोग इसको केरोसिन में रखते हैं, मिट्टी के तेल में संग्रहित करते हैं, जिससे चुपचाप बैठा रहेगा, कुछ दिक्कत नहीं करेगा। चलो आ जाओ सर जी, क्वेश्चन नंबर नाइन में एंगुलर मोमेंटम होगा ना आंसर? अरे लीनियर मोमेंटम होगा। एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है m into V into R, ठीक है। बताओ किसी तत्व का परमाणु क्रमांक आपको दे दिया तेरह, उस तत्व में कितने कोश होंगे? ठीक है, परमाणु क्रमांक तेरह का मतलब क्या है, उसके एक परमाणु में प्रोटॉन की संख्या तेरह, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे, तेरह होंगे। दोस्तों एटम में बीच में होता है न्यूक्लियस यानी नाभिक, और उसके चारों ओर होती है कक्षा जिसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। पहले कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, दो, दूसरी में आठ, तो तेरह में से दस को तो आपने सेट कर दिया, बचा कितना, तीन, तीन चल जाएंगे अगली कक्षा में, यानी इसके पास में टोटल कक्षा कितनी होगी, तीन होगी। चलिए इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ।
बताओ बताओ। एक निश्चित तार ए का प्रतिरोध दिया हुआ है इक्यासी ओम। एक कोई तार है, चलो भैया ये तार मान लेते हैं, ये तार है कोई ए, इसका रेजिस्टेंस कितना, इस इस ए वाले तार का रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है, इक्यासी ओम दिया हुआ है। बहुत बढ़िया। समान पदा, अच्छा दोस्तों एक चीज और मैं बता दूं, इसकी लेंथ मान लेते हैं हम लोग एल, ठीक है, इसका डायमीटर मान लेते हैं हम लोग डी। तो अगर डायमीटर डी है तो ये एरिया बता सकते हो कि क्रॉस सेक्शन एरिया, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का मान कितना होगा, सूत्र जानते हो, पाई आर स्क्वायर होता है ना। अगर डायमीटर के टर्म में बात करोगे तो कितना हो जाएगा, pi by four D square हो जाएगा। सही बोल रहा हूं क्या मैं? ठीक है। अब बोला जा रहा है कि एक दूसरा तार है जो समान पदार्थ, जैसे अगर ये कॉपर का है तो वो भी कॉपर का, ये सिल्वर का है तो ये भी सिल्वर का, लेंथ भी क्या है दोनों की समान है, लेकिन तीन गुना व्यास, उसका डायमीटर तीन गुना है। ये कोई दूसरा तार लिया बी, इसकी लंबाई भी एल ही है, लेकिन इसका जो डायमीटर है ना, डायमीटर वो तीन गुना है, इसका डी माना तो ये थ्री डी है। तो मुझे बताओ इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, बताओ, ठीक है बताओ। तो दोस्तों देखो इस तार का रेजिस्टेंस कैसे निकालेंगे, रेजिस्टेंस प्रतिरोध निकालने का सूत्र क्या होता है सर, प्रतिरोधकता गुना लंबाई बट्टे एरिया, ठीक है। तो इसकी प्रतिरोधकता को हमने ये मान लिया, इसकी लंबाई को एल मान लिया, इसका एरिया कितना हो जाएगा pi by four D square, और ये मान आपको कितना दिया हुआ है, इक्यासी दिया हुआ है। बहुत बढ़िया, आ जाओ यहां पर हम लोग बात करते हैं इसका रेजिस्टेंस क्या होगा सर, फॉर्मूला तो वही होता है, प्रतिरोधकता गुना लंबाई बट्टे एरिया। इसकी प्रतिरोधकता क्या होगी, जितनी इसकी थी उतनी ही इसकी रहेगी, क्योंकि पदार्थ सेम है। प्रतिरोधकता का मान लंबाई चौड़ाई से चेंज नहीं होता, पदार्थ से चेंज होता है। तो पदार्थ वही है तो इसकी प्रतिरोधकता उतनी होगी, गुना लंबाई, इसकी लंबाई भी इतनी है, बट्टे एरिया। एरिया का फॉर्मूला क्या है, pi by four D square. इसका डी कितना दिया हुआ है, इसका डायमीटर कितना दिया हुआ है, थ्री डी, तो स्क्वायर स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा, नाइन डी स्क्वायर। समझ में आ गया मेरे प्यारे दोस्तों। Rho L upon pi by four D square, ये वाली वैल्यू कितनी दी गई थी, ये मान कितना दिया हुआ है इक्यासी, तो ये कितना हो जाएगा इक्यासी बट्टे नौ, कितना हो जाएगा नौ ओम, ऑप्शन नंबर बी। समझ में आ गई बात को, चले आगे, समझ में आ गया, कोई समस्या तो नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है, आ जाओ। चलिए इसका आंसर आप लोग बताओ, इसका आंसर बताए आप लोग, परमाणु कक्षक की ऊर्जा में वृद्धि का सही क्रम क्या है? आपको पता है जो इलेक्ट्रॉन रहते हैं ना, हम लोग बोलते हैं ना इलेक्ट्रॉन कहां पर होता है, एटम के बीच में सर न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, उसके चारों ओर कोश होते हैं, कक्षाएं होती है, उसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। लेकिन दोस्तों ज्यादा डिटेल में बताऊं क्या, इस कोश के अंदर यानी इस शेल के अंदर क्या पाए जाते हैं, सबशेल पाए जाते हैं, उपकोश पाए जाते हैं। उस उपकोश के अंदर क्या पाए जाते हैं, ऑर्बिटल पाए जाते हैं, कक्षक पाए जाते हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन मिलेंगे आपको। जैसे ये आप लोग देख पा रहे हो ना, three S, three P, four P, three D, ये सारे क्या है, कक्षक के नाम है। जैसे थ्री एस, इस कक्षक का मतलब क्या है, ये जो कक्षक है वो तीसरे कोश में है और एस उपकोश में है। जैसे भाई कोश होता है ना, पहला कोश, दूसरा कोश, तीसरा कोश, वैसे ही उपकोश के नाम क्या होता है, एस उपकोश, पी उपकोश, डी उपकोश, एफ उपकोश। इसका मतलब क्या है कि ये जो कक्षक है वो चौथे कोश में है और एस उपकोश में है। इसका मतलब क्या है, ये तीसरे कोश में है और पी उपकोश में है। तो सर इलेक्ट्रॉन सबसे पहले कहां पर जाएगा? अच्छा आपको बताना है कि बढ़ते हुए एनर्जी का क्रम बताओ, किसकी एनर्जी ज्यादा है, किसकी एनर्जी कम है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, इलेक्ट्रॉन हमेशा पहले उस कक्षक में जाता है जिसकी एनर्जी कम होती है। अब सर ये एनर्जी निकालते कैसे है, तो एनर्जी निकालते कैसे है किसी भी कक्षक की, किसी भी कक्षक की एनर्जी निकालते हैं एन प्लस एल से। जिसके एन प्लस एल का मान ज्यादा उसकी एनर्जी ज्यादा। अब सर ये एन प्लस एल होता क्या है, देखो आ जाओ दोस्तों, एन तो होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, मुख्य क्वांटम संख्या जो आपको कोश के बारे में बताती है, ठीक है। जैसे अगर किसी के लिए n का मान वन है, इसका मतलब वह पहले कोश में, अगर n का मान टू है तो इसका मतलब वह दूसरे कोश में, अगर n का मान तीन है तो इसका मतलब वह तीसरे कोश में। बहुत बढ़िया दोस्तों, एक होता है आपका एजीमुथल क्वांटम नंबर जिसको L से रिप्रेजेंट करते हैं, एजीमुथल क्वांटम नंबर जिसको L से रिप्रेजेंट करते हैं। यह आपको सबशेल के बारे में बताता है, उपकोश के बारे में बताता है। जैसे यह बोलता है कि अगर L, L का मान जीरो है इसका मतलब वह एस उपकोश में है, या इसका जस्ट उल्टा बोल लो, अगर एस उपकोश के लिए एल का मान होता है जीरो, पी उपकोश के लिए एल का मान होता है वन, डी के लिए एल का मान होता है टू, एफ के लिए एल का मान होता है तीन, ठीक है। तो चलो बात करते हैं पहले थ्री एस। थ्री एस के लिए एन का मान कितना है, कौन से कोश में, तीसरे कोश में। उपकोश कौन सा है, एस। एस उपकोश के लिए एल का मान कितना होता है, जीरो, तो एन प्लस एल का मान कितना हो गया यहां पर, कितना हो गया, तीन हो गया। बहुत बढ़िया। चलो थ्री पी के लिए बताओ, थ्री पी के लिए एन का मान तीन, पी का मा-, पी उपकोश यानी एल का मान one, three plus one four, ठीक है। दोस्तों फोर एस की बात करें, कोश कौन सा? चौथा। उपकोष कौन सा? एस। एस के लिए एल का मान जीरो, तो फोर प्लस जीरो फोर। समझ में आ गई बात को? ठीक है। थ्री डी के लिए बात करो, थ्री डी में एन का मान तीन, एल का मान कितना हो जाएगा? दो, तीन प्लस दो पांच हो गया। फोर पी के लिए एन का मान चार, पी का मान एक, तो ये हो जाएगा पांच, है ना। फोर एस के लिए कितना आया था? एन प्लस एल का मान चार आया था। थ्री पी के लिए कितना आया था? चार आया था। इसके लिए कितना आया था? तीन आया था। अब आप लोग बोलोगे कि सर इन दोनों के एन प्लस एल का मान समान है तो किसकी एनर्जी ज्यादा होगी, पहले मुझे यह बताओ। सर इनके लिए एन प्लस एल का मान समान है तो किसकी एनर्जी ज्यादा होगी? दोस्तों जब भी एन प्लस एल का मान समान होता है ना तो, तो हम लोग किससे देखते हैं? केवल एन से देखते हैं। तो अगर एन प्लस एल का मान सेम है तो एनर्जी किससे देखते हैं? सिंपल एन से, जिसका एन ज्यादा उसकी एनर्जी ज्यादा। जैसे यहां पर देखो दोनों के एन प्लस एल का मान क्या है? चार है, लेकिन एन का मान किसका ज्यादा है? इसका ज्यादा है, तो इसकी एनर्जी ज्यादा होगी इससे। सिमिलरली यहां पर दोनों के एन प्लस एल का मान ज्यादा है, लेकिन इसके एन का मान ज्यादा है इसके एन से, तो इसकी एनर्जी ज्यादा होगी। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों समझ में आ गया क्या? रटने की तो जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरा मैंने समझाया है आपको। एक लड़का है दिलीप मोदक, जिसने मास्क पहन के फोटो लगवा रखी है। कॉन्सेप्ट क्लियर पहले कोरो। ये जो मैंने कोरो है ना, ये जो मैंने कोरो है, ये मैंने कॉन्सेप्ट ही तो बताया है, मैंने ऐसे थोड़ी करा परमाणु कक्षक क्यों जब दिखा सही क्रम दोस्तों, ए सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, I am best teacher of science है, ऐसे बोल रहा हूं क्या मैं आपको? ये कॉन्सेप्ट भी तो है। आ गया समझ में? चले आगे, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं, बताओ। <laughs> मेइबोमियन ग्रंथि कहां पर स्थित होती है? दोस्तों ग्रंथि किसको बोलते हैं सर? जिनसे कोई ना कोई पदार्थ निकलता है, तो इससे भी कोई ना कोई निकलता होगा पदार्थ। बताओ ये ग्रंथि पाई कहां पर जाती है? दोस्तों ये ग्रंथि पाई जाती है आपकी आई में, देखो इस जगह पाई जाती है दोस्तों। इससे थोड़ा सा ऑयली सब्सटेंस कुछ निकलता है, है ना, तेलीय पदार्थ आप लोगों का निकलता है, जो कि क्या करता है, आपके इस पानी को, आंख में जो पानी होता है उसको सूखने से बचाता है। ठीक है, तो ये आप लोगों की जो ग्लैंड है कहां पर मिलेगी आपको? आपकी आई में मिलेगी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए बहुत बढ़िया, चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं।
अवतल लेंस की आवर्धन क्षमता कितनी होती है? सर आवर्धन क्या होता है, मैग्निफिकेशन पावर क्या होती है? मैग्निफिकेशन होता है हाइट ऑफ इमेज, या मैं बोलूं इमेज की साइज, प्रतिबिंब का आकार बटे वस्तु का आकार। मैंने आपको कई बार बता चुका हूं दोस्तों, जो कॉन्केव लेंस है ना, अवतल लेंस है, इसके सामने चाहे वस्तु को यहां पर रखो, यहां पर रखो, कहीं पर भी रखो, कॉन्केव लेंस, अवतल लेंस हमेशा छोटा प्रतिबिंब बनाता है, हमेशा छोटा प्रतिबिंब बनाता है। तो अगर छोटा प्रतिबिंब बनाएगा तो ये वाली वैल्यू कम होगी, ये वाली वैल्यू, मान लो आपने दो सेंटीमीटर की क्या रखी, वस्तु रखी दो सेंटीमीटर ऊंचाई की, लेकिन प्रतिबिंब क्या बन रहा है, छोटा बन रहा है, एक सेंटीमीटर की ऊंचाई आ रही है उसकी, तो मैग्निफिकेशन का मान हमेशा एक से कम ही होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए बताइए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों, शाम को चार बजे आप लोग रेडी रहिएगा। समतल दर्पण की फोकस दूरी और आवर्धन बताओ, आप बताओ बताओ। देखो ये रहा आपका प्लेन मिरर, ये रहा आप लोगों का समतल दर्पण, बहुत बढ़िया। ठीक है, ठीक है, अब क्या करना है, क्या करना है, इसका मैग्निफिकेशन बताना है और फोकल लेंथ बतानी है। दोस्तों आपको पता है जब भी दर्पण के सामने कोई वस्तु रखोगे तो जो प्रतिबिंब बनेगा ना वो समान आकार का बनता है, ना छोटा बनता है ना बड़ा बनता है, हमेशा समान आकार का। तो मैग्निफिकेशन का मान क्या होगा, अगर मैग्निफिकेशन का मान एक से ज्यादा होता है इसका मतलब इमेज बड़ी बन रही है, मैग्निफिकेशन का मान एक से छोटा हो रहा है तो इसका मतलब इमेज छोटी बन रही है। दोस्तों जब हमेशा ही समान आकार का प्रतिबिंब बनेगा तो मैग्निफिकेशन का मान एक होगा। तो इस ऑप्शन को आप लोग हटा दो, इस ऑप्शन को आप लोग हटा दो, बचे ये। अब बात करते हैं फोकल लेंथ की। दोस्तों फोकल लेंथ क्या होता है आप मुझे बताओ, रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है क्या, होता है क्या? अब मेरी बात समझो, ध्यान से समझो। मैं आपको बोलूं कि मेरे पास में एक कर्व है, एक कर्व है, वक्र जानते हो ना, मैथ्स में पढ़ा है ना, बिल्कुल। क्या इसका कुछ रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा क्या, इसको, इसकी कुछ वक्र त्रिज्या होगी क्या? बिल्कुल। दोस्तों इस पैटर्न को फॉलो करो, फॉलो करो, फॉलो करो, फॉलो करो तो एक सर्किल आपको मिलेगा, तो उसकी जो रेडियस, उसकी कुछ ना कुछ रेडियस होगी ना, बिल्कुल सही बात है। दोस्तों मैं बोलूं ये कोई कर्व है, इसकी कोई रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी क्या? बिल्कुल सर, इसको फॉलो करो, फॉलो करो, फॉलो करो तो एक सर्किल मिलेगा ना, तो आप लोग बोलेंगे हाँ सर इसकी भी कुछ ना कुछ रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी। ये तो दोस्तों एक प्लेन है, जैसे हमको पृथ्वी कैसी लगती है, आप रोड पे चलते हो बिल्कुल सपाट लगती है ना, लेकिन कहीं ना कहीं जिस रोड पे आप लोग चल रहे हो वो एक बहुत बड़े स्फेयर का पार्ट है ना। तो ये जो मिरर है इसको भी मैं बहुत अनंत त्रिज्या वाले गोले का पार्ट मान सकता हूं ना, तो उसकी त्रिज्या क्या होगी, अनंत होगी। रेडियस ऑफ कर्वेचर अनंत, अनंत में दो का भाग लगाओगे वो भी अनंत आएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए बताओ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ध्यान से देखो, आंसर बताओ।
दोस्तों बड़े दुर्भाग्य की बात एक बार बताऊं मैं आपको, बहुत सारे बच्चे एएलपी Technician की तैयारी कर रहे हैं, सपना है, लेकिन उनको देखो अभी भी लाइव चैट में एक आप खुद देख लो, सूरज सिंह नाम का लड़का क्या बोल रहा है कि सर मैं एएलपी Technician की तैयारी कर रहा हूँ, जनरल science और बेसिक science एंड इंजीनियरिंग दोनों लेना पड़ेगा क्या, या दोनों पढ़ना पड़ेगा क्या? अरे दोनों अलग अलग सब्जेक्ट है यार, आप कंफ्यूज क्यों हो रहे हो? जनरल science आपके सीबीटी वन में आता है, बेसिक science इंजीनियरिंग सीबीटी टू में आता है, दोनों का सिलेबस ही अलग अलग है, दोनों सब्जेक्ट ही अलग अलग है। किसी चालक के पदार्थ की विद्युत प्रतिरोधकता रो है, ठीक है, जैसे मान लो आपने कोई वायर लिया, मान लेते हैं वायर, इसकी प्रतिरोधकता रो है। अब आपने एक दूसरा तार लिया, इसकी लंबाई दोगुनी है, लंबाई भी दोगुनी है, ये एरिया भी आपने तीन गुना कर दिया, बताओ इसकी प्रतिरोधकता क्या होगी? दोस्तों प्रतिरोधकता का मान लंबाई चौड़ाई पर निर्भर नहीं करता है यार, केवल पदार्थ पर निर्भर करता है। अगर पदार्थ चेंज करते, जैसे मान लो ये सिल्वर का ये कॉपर का होता तो चेंज होती। प्रतिरोधकता का मान लंबाई चौड़ाई पर निर्भर नहीं करता, जितनी इसकी थी उतनी इतनी रहेगी क्योंकि पदार्थ वही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बहुकोशिकीय जीव है? इनमें से कौन सा ऐसा जीव है जो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है? दोस्तों जितने भी बैक्टीरिया है ना, सारे एक कोशिकीय जीव है, सारे उनमें केवल एक सेल पाई जाती है, तो ये तो आंसर होगा नहीं। बताओ क्या होगा? दोस्तों जो फंगस होता है ना, फंगस, जैसा कि मैंने आपको क्या बताया, फंगस और प्लांट में मेन डिफरेंस क्या है, प्लांट फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, फंगस नहीं कर सकते। बाकी सारी सिमिलरिटी इनमें। प्लांट भी मल्टी सेलुलर होता है, फंगस भी मल्टी सेलुलर होते हैं, बहुत सारी कोशिका से मिलकर बने होते हैं। तो ये जो आप लोगों का पेनिसिलियम है ना, ये फंगस ही है, ये कवक ही है। अगर ये फंगस है तो क्या ये आपका बहुकोशिकीय है क्या? बिल्कुल। और दोस्तों इस वाले फंगस का इस्तेमाल कहां पर होता है? एंटीबायोटिक दवाई बनाने में होता है। चलिए दोस्तों लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ये आपका होमवर्क है, कमेंट में आप लोग जवाब दीजिएगा। वैसे इसका सॉल्यूशन मैंने नेक्स्ट स्लाइड पे लगा दिया है। अब ध्यान से आप लोग समझो, आज शाम को चार बजे हम लोग विगत वर्ष के प्रश्न करेंगे एएलपी Technician के, कि पेपर कैसा आया था, science के क्वेश्चन। समझ गए बात को, शाम को चार बजे। और दोस्तों एक लाइव जनरल science की नई क्लासेज का आपको काफी समय से इंतजार था, वो आप लोगों का railway के जो दो हज़ार चौबीस का जो एग्जाम है, एएलपी Technician या जेई जो भी आप लोगों का होगा, उसकी सबसे बड़ी लॉन्चिंग है इस संडे को सुबह सवा दस बजे। याद रह लेगा क्या, संडे, संडे सुबह दस पंद्रह, संडे टेन फिफ्टीन ए एम। मजा आ जाएगा जब आप लोग सुनोगे, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं। इसकी PDF Telegram channel science by Neeraj sir पे मिल जाएगी just after the class, okay, ठीक है। अगर आपको Telegram चैनल की लिंक नहीं मिल रही, डिस्क्रिप्शन में देख लो, मैंने डाल रखी है science by Neeraj sir, ठीक है।
ठीक है, चले आगे। थैंक यू सो मच दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।